supreme court के आदेश के अनुसार एनटीए ने आज state wise, district wise, centre wise result को पब्लिश कर दिया है। उस रिजल्ट की एनालिसिस करने के बाद बहुत सारी चीज़ें हमें समझ में आई हैं, आपको भी मैं बताऊंगा। लेकिन उसके पहले हम लोग यहाँ पर चेक करते हैं कि इस बार करीब तेईस लाख बच्चों ने नीट का एग्जाम दिया। अगर हम गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट की बात करते हैं तो करीब पचास हजार सीट पूरे देश भर में है, और इस हिसाब से अगर हम देखें तो लगभग दो परसेंट के आसपास सिलेक्शन रेट है। इसका मतलब है कि सौ बच्चों में से किन्हीं दो बच्चों को एमबीबीएस गवर्नमेंट कॉलेज की सीट मिले। प्राइवेट की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूं, मैं केवल गवर्नमेंट एमबीबीएस मेडिकल कॉलेज की बात कर रहा हूं। तो सौ में से दो बच्चों को सीट मिलेगी, सिलेक्शन रेट हो गया दो परसेंट। अब ये दो परसेंट जो सिलेक्शन रेट है, इस हिसाब से अगर हम लोग देखें तो अब जो रिजल्ट है उस हिसाब से जिन बच्चों का स्कोर करीब छह सौ पचपन से ज्यादा है उन्हीं को सीट मिलने वाली है, छह सौ पचपन से ज्यादा। अगर मैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करता हूं, क्लियर? तो छह सौ पचास से ज्यादा नंबर वाले बच्चों की जब एनालिसिस मैंने की, देखिए वैसे तो चार हज़ार सात सौ पचास सेंटर एनटीए ने बनाए थे, हर सेंटर के लिए उन्होंने एक अलग पीडीएफ अपलोड किया हुआ है। तो अब एक पर्सन के बस की बात यह नहीं है कि सारे पीडीएफ चेक करके और उसकी एनालिसिस करे। तो मैंने करीब तीस चालीस सेंटर निकाल ले और उनकी एक एनालिसिस की है, वो मैं सेंटर का जरा आपको डेटा दिखाता हूँ। दो परसेंट सिलेक्शन रेट दिमाग में रखना है, ठीक है। ये सेंटर है, अलग अलग स्टेट मैंने लिए, अलग अलग सेंटर, रैंडमली कोई भी सेंटर मैंने सेलेक्ट करके और उसकी एनालिसिस यहाँ पर पूरी की हुई। आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा मार्क किया हुआ जिन बच्चों का नंबर छह सौ पचास से ज्यादा है, ये आप देख सकते हैं पूरा, है ना। यहाँ पर ये सेंटर है वेस्ट बंगाल का। अब यहाँ पर इस सेंटर पे ये है बिरला भारत, बिरला भारती, ताराटोला, कोलकाता और वेस्ट बंगाल। छह सौ अड़तीस बच्चों में से ग्यारह बच्चों ने छह सौ पचास प्लस स्कोर किया, एक बच्चे का नंबर सात सौ प्लस भी है। अगर आप परसेंटेज देखें तो करीब दो परसेंट बच्चे ऐसे हैं, दो परसेंट बच्चे जिनका स्कोर सिलेक्शन लायक है, जो गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज की सीट पा सकते हैं, पा जाएंगे। क्लियर? दूसरा जरा डेटा देखते हैं यहाँ पर, दूसरा सेंटर लेते हैं। ये सेंटर है कोटा राजस्थान का। यहाँ पर इस सेंटर पे अगर आप देखें तो ये जो सेंटर यहाँ पर है Nalanda academy senior secondary school, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा डेटा मार्क किया हुआ है। अट्ठाईस बच्चे छह सौ उनतालीस में से छह सौ पचास प्लस स्कोर कर रहे हैं और एक बच्चे का नंबर सात सौ है, करीब चार परसेंट यहाँ पर सिलेक्शन रेट है, कोटा राजस्थान।
ठीक है, तीसरा डेटा लेते हैं यहाँ पर। तीसरा डेटा यहाँ पर है Aravali public school, Aravali public school, और ये है सीकर राजस्थान। यहाँ पर अगर आप देखें तो 942 बच्चों ने एग्जाम दिया और 37 बच्चों का नंबर 650 से ज्यादा आया, अब 4% सिलेक्शन रेट यहाँ पर हो गए। 4% बच्चों का नंबर सिलेक्शन लायक है एमबीबीएस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए। ये एक सेंटर यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, ये सेंटर है पुलिस डेवी डीएवी स्कूल जालंधर पंजाब का। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 922 में से 11 बच्चों का नंबर 650 प्लस है, मतलब 1% लगभग हो गया ये। अगला सेंटर लेते हैं यहाँ पर। अगला सेंटर हमारे पास है यहाँ पर द इंडियन हाई स्कूल, ये है ओडिशा में। और यहाँ पर अगर आप इस सेंटर पे देखें तो 827 बच्चों में से 9 बच्चों का नंबर 650 प्लस आ रहा है, लगभग 1% सिलेक्शन रेट बन रहा है। इस सेंटर को देखते हैं हम लोग, ये है DAV public school Odisha Kadak Cuttack. और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो 1003 बच्चों ने एग्जाम दिया, 23 बच्चों का 650 प्लस स्कोर आ रहा है, 3 बच्चों का 700 प्लस नंबर आ रहा है, 2% सिलेक्शन रेट यहाँ पर। मतलब आप देख रहे हैं कि सिलेक्शन जो कर जो रेट है ना वो 1%, 2%, 3%, 4% इसी के आसपास, और होना भी चाहिए। हो सकता है कुछ सेंटर का आधा परसेंट भी हो, कुछ सेंटर का 2 से 2.5, 3, 4% भी है। तो अगर 2% होना चाहिए तो कुछ सेंटर का एक ही परसेंट है, कुछ का आधा परसेंट है, कुछ का 0.2% भी है, कुछ का 3-4% भी है। तो ये गड़बड़ नहीं लग रहा है। यहाँ पर देखिए, ये एक सेंटर हमारे पास है Dayanand college of commerce Latur Maharashtra, और यहाँ पर 990 में से 12 बच्चों का जो स्कोर है 650 प्लस है और 1% आप देख सकते हैं यहाँ पर सिलेक्शन रेट है। बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। 1%, आधा परसेंट, 2%, 3%, 4% से कोई समस्या नहीं है। यहाँ पर ये सेंटर आप देख सकते हैं, ये सेंटर है international public school Bhopal Madhya Pradesh, और इस सेंटर पे अगर आप देखें तो 841 बच्चों ने एग्जाम दिया, 4 बच्चों का स्कोर यहाँ पर आ रहा है 650 प्लस, 0.5% ही सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। इस सेंटर की बात करते हैं, ये सेंटर है श्री चित्रा और ये तिरुवनंतपुरम केरला का है सेंटर। 1106 बच्चों ने एग्जाम दिया सेंटर पे, 17 बच्चों का स्कोर यहाँ पर 650 प्लस है, एक बच्चे ने 700 प्लस स्कोर किया है, 1.5% करीब सिलेक्शन रेशियो बन रहा है। मतलब डेटा उसी के आसपास आ रहा है जो होना चाहिए एक्चुअली, जो होना चाहिए एक्चुअली, है ना। ये देखिए, ये सेंटर है कर्नाटका का, बेंगलुरु का सेंटर है ये, और इस सेंटर पे 1738 बच्चों में से 31 बच्चों का नंबर 650 प्लस आया। तो जो सिलेक्शन का रेट यहाँ पर बन रहा है करीब 0.17% बन रहा है, 0.17% यहाँ पर सिलेक्शन रेट बन रहा है, ठीक है।
ये सेंटर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है राजकोट गुजरात का, क्राइस्ट चर्च कॉलेज है और यहाँ पर नौ सौ सत्तानवे में से नौ बच्चों का स्कोर बन रहा है 650 प्लस, यानी एक परसेंट यहाँ पर सिलेक्शन रेट हो जाएगा, एक परसेंट रेट हो जाएगा यहाँ पर। ये जो डेटा है थोड़ा सा, ये 1.7 परसेंट होगा, गड़बड़ लिख गया थोड़ा सा, दिस इज 1.7 परसेंट, लगभग दो परसेंट मान लेते हैं, 1.7 परसेंट, ठीक है, 1.7 परसेंट। मतलब इतना डेटा देखते देखते ना आंखें आज दर्द करने लगी हैं। तो अब ये डेटा देखिए यहाँ पर, ये है चंडीगढ़ का Saint Joseph senior inter college Chandigarh, और यहाँ पर ग्यारह सौ बहत्तर बच्चों में से 27 बच्चों का नंबर 650 प्लस है और 700 प्लस पाँच बच्चों का है। वही रेट आप निकालेंगे तो करीब दो परसेंट के आसपास यहाँ भी आ रहा है। बहुत सारा ऐसा डेटा है। ये देखिए, ये है स्कूल ऑफ स्पेशलाइज्ड एक्सीलेंस, और ये कहाँ का कॉलेज है? ये न्यू दिल्ली का कॉलेज है, द्वारका का, और यहाँ पर तीन सौ छियासी में से आठ बच्चों का नंबर 650 प्लस बन रहा है, करीब दो परसेंट का सिलेक्शन रेट है। पूरा डेटा यहाँ पर कैलकुलेट किया गया, पूरे दिन आज यही काम हुआ है केवल। ये देखिए, ये है Shri Krishna senior secondary school, ये है महेंद्रगढ़ हरियाणा। हरियाणा का डेटा बहुत इंटरेस्टिंग है, अभी आप देखिएगा। 18 बच्चों का 971 में 650 प्लस स्कोर है, वही दो परसेंट निकल रहा है, दो परसेंट के आसपास यहाँ पर निकल के आ रहा है। ये एक सेंटर है हरियाणा का, वहीं महेंद्रगढ़ का ही है, यूरेका पब्लिक स्कूल, यहाँ पर करीब तीन परसेंट यानी चार सौ चौहत्तर में से सोलह बच्चों का 650 प्लस आ रहा है। तो देखिए, आधा परसेंट, एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट, साढ़े तीन, चार में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ जगहों पर ये डेटा एकदम अलग ही आ रहा है। यहाँ भी देख लीजिए आप, ये है महेंद्रगढ़ का डेटा हरियाणा का, यहाँ पर नौ बच्चे 469 में से दो परसेंट, कॉलेज है ये Rao Prahlad Singh group of institution. अब ये डेटा जरा देखिए, ये है Rao Prahlad Singh senior secondary school Mahendragarh Haryana. अब यहाँ पर 448 में से 40 बच्चों का जो नंबर है वो 650 प्लस आ रहा है, और ये पाँच बच्चे ऐसे जो 700 प्लस स्कोर किए केवल 448 में से, यानी यहाँ पर जो ये परसेंटेज जो बढ़ के अचानक से 9% तक हो जाता है। तो ये डेटा थोड़ा सा मतलब देखिए दो परसेंट होना चाहिए, दो परसेंट से तीन चार परसेंट तक हजम हो जाती है बात, लेकिन नौ परसेंट ये बात थोड़ी सी हजम नहीं होती कि एक ही सेंटर पर साढ़े पढ़ने वाले बच्चे पहुँच गए। 448 में से 40 बच्चों का 650 प्लस स्कोर है। अगर आप 600 प्लस स्कोर निकालें तो बहुत सारे बच्चों का निकल के आ जाएगा। मैं तो 650 मान के लिया है। ये देखिए, ये गुजरात राजकोट का एक सेंटर है, school of engineering RK university, और यहाँ पर ये तो एकदम कमाल ही है सेंटर। उन्नीस सौ अड़सठ में से 112 बच्चों का स्कोर 650 प्लस है और 12 बच्चों का 700 प्लस स्कोर है। 700 प्लस स्कोर मतलब हमारे देश में जो 4750 सेंटर बनाए गए हैं, 4750 सेंटर से करीब करीब 2400 बच्चों का 700 प्लस स्कोर आया। 4750 सेंटर से 2400 बच्चों का करीब 700 प्लस स्कोर आया, यानी हर दो सेंटर में कोई एक बच्चा 700 प्लस ला रहा था एवरेज, क्योंकि करीब 4800 सेंटर मान लीजिए, 2400, 700, लेकिन यहाँ पर 12 बच्चों ने 700 प्लस स्कोर किया। पूरे देश में पूरे 4750 सेंटर में सबसे ज्यादा है नंबर। दूसरा, 112 बच्चों ने 650 प्लस स्कोर किया, ये भी पूरे देश के 4750 सेंटर में सबसे ज्यादा है और परसेंटेज भी यहाँ पर 5% है। मतलब ये भी जो 2% का डेटा मैंने आपको बताया ना कि होना चाहिए, उससे काफी ज्यादा 5% तक ये पहुंच रहा है। तो ये सेंटर भी, मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहाँ क्या हुआ, ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा, लेकिन डेटा मैं दे रहा हूं कि इस डेटा को जरूर देखा जाए। ये एक सेंटर और देखिए यहाँ पर, ये सेंटर है दिल्ली पब्लिक स्कूल रेवारी, और ये भी हरियाणा का सेंटर है। और यहाँ पर दो बच्चों ने एग्जाम दिया था दिल्ली पब्लिक स्कूल में, 24 बच्चे ऐसे हैं जिनका 650 प्लस स्कोर आया है और ये करीब 10% बन रहा है। तो ऐसे जो सेंटर है जहां पर अचानक से परसेंटेज बहुत ज्यादा बढ़ गए, यह संदेह पैदा करने वाला है, यह संदेह पैदा करता है कि क्या एक ही सेंटर पर एक साथ पढ़ने वाले बच्चे मिल गए। बहुत सारे सेंटर मैंने ऐसे भी आपको बताया और बहुत सारे सेंटर ऐसे आप देखे होंगे जहां पर 200 बच्चों में से 250 बच्चों में से 3 ही 4 बच्चे ऐसे हैं जो 650 प्लस लेके आए हैं, 8 ही 10 बच्चे हैं, लेकिन यहाँ पर 24 बच्चे आ गए। तो ये कुछ दिक्कतें यहाँ पर हैं। और सबसे बड़ी समस्या है सीकर में। सीकर की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो सीकर राजस्थान में सीकर डिस्ट्रिक्ट है और सीकर डिस्ट्रिक्ट में पूरे देश में 4750 सेंटर जो बनाए गए, उन 4750 सेंटर में जो 50 सेंटर जहां पर सबसे ज्यादा बच्चों ने 650 स्कोर किया है, पूरे देश में 50 ऐसे सेंटर जहां पर सबसे ज्यादा बच्चे 650 प्लस लेके आए हैं, उन 50 में 29 सेंटर अकेले सीकर डिस्ट्रिक्ट के हैं। 29 सेंटर 50 में से।
मतलब जो 650 प्लस स्कोर बच्चे लेके आए हैं उसमें आधे से ज्यादा सीकर के ही हैं। आप देखिए जरा डेटा, 700 प्लस एक सौ उनचास बच्चे केवल सीकर डिस्ट्रिक्ट से हैं, केवल सीकर डिस्ट्रिक्ट से एक सौ उनचास बच्चे हैं। मैंने आपसे कहा कि टोटल 2400 बच्चों का स-, अ, 700 प्लस आया है, लेकिन सीकर से अकेले एक सौ उनचास बच्चे हैं। 650 प्लस करीब 2000 बच्चों का है, 600 प्लस करीब 4000 बच्चों का है। तो सीकर में जो ये डेटा निकल के आ रहा है और यहाँ के जो सेंटर हैं वहां पर कई सारे सेंटर पे जो परसेंटेज मैंने आपको बताया 9-10% तक वो सिलेक्शन रेट पहुंच रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर मैं ये ऑब्जर्व कर सकता हूं, आप ये ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो जो लॉयर हैं हमारे, जो supreme court के माननीय न्यायाधीश हैं, उनको भी ये चीजें जरूर समझ में आएंगी। अब कोर्ट को इस पे फैसला करना है कि क्या होना चाहिए कहीं ना कहीं। और जिन सेंटर पे ये कहा जा रहा है, झज्जर हरियाणा की बात की जा रही थी, या फिर जो बिहार में जिन सेंटर के बारे में बात किया जा रहा था, उन सेंटर पे तो खैर वैसा कुछ दिखाई नहीं दिया डेटा में, लेकिन सीकर से अलग तस्वीर निकल के आ रही है, गुजरात से अलग तस्वीर निकल के आ रही है, हरियाणा में जैसे मैंने आपको बताया जिस सेंटर के बारे में, वहां से कुछ अलग तस्वीर निकल के आ रही है। तो इन सेंटर, और ये तो मैंने कुछ सेंटर चेक किए हुए हैं जिन सेंटर के बारे में ज्यादा बात हुई है, राजकोट गुजरात का सेंटर 5% यहाँ पर, यहाँ पर मैंने आपको बताया था करीब 9% ये महेंद्रगढ़ हरियाणा ये सेंटर हो गया यहाँ पर। इसके अलावा ये जो सेंटर एक आपको दिखाया गया 10% रेवाड़ी हरियाणा का। तो कुछ जगह ऐसे जैसे हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान में सीकर हो गया, इन कुछ जगहों पर दिक्कतें ज्यादा हैं। हो सकता कि और भी लोग एनालिसिस करें और बहुत सारा डेटा निकल के आए। तो इन सारे डेटा को कंपाइल करके जो स्टूडेंट की तरफ से लड़ने वाले लॉयर हैं उनको ये चीज़ जरूर देखनी चाहिए। और आप सभी बच्चों से अनुरोध है कि इस डेटा को शेयर करें, इस वीडियो को शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये डेटा सही तरीके से पहुंच पाए। ये जितनी भी पीडीएफ है मैं टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे शेयर कर दूंगा। Telegram channel doctor Hariom Gangwar के नाम से आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। तो आप इनको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि पीडीएफ में सारा कुछ 650 प्लस मैंने मार्क कर दिया है। तो आगे क्या फैसला होता है वो supreme court के हाथ में है, लेकिन उम्मीद है कि किसी के साथ भी अन्याय नहीं होगा। जय हिंद, जय भारत।